Good morning students. आज हम करेंगे गुंजन Class 4 के पाठ 10 अपना गाँव के मौखिक और लिखित प्रश्न उत्तर। सबसे पहले हम करेंगे मौखिक प्रश्न उत्तर। हमारा पहला प्रश्न है, निखिल अपने पिताजी के साथ कहाँ गया? उत्तर, निखिल अपने पिताजी के साथ उनके गांव गया। प्रश्न दो, हरदेव ने अपने ताऊ जी का अभिवादन कैसे किया? उत्तर, हरदेव ने अपने ताऊ जी के पांव छूकर उनका अभिवादन किया। प्रश्न तीन, निखिल ने खेत में कौन-कौन सी सब्जियां देखी? उत्तर, निखिल ने खेत में भिंडी, करेला, टमाटर, लौकी, नींबू आदि सब्जियां देखी। ये थे हमारे मौखिक प्रश्न उत्तर। अब हम करेंगे इस पाठ के लिखित प्रश्न उत्तर। प्रश्न एक, निखिल के पिताजी शहर में क्या काम करते थे? उत्तर, निखिल के पिताजी शहर में प्राध्यापक थे, मीन्स कॉलेज में प्रोफेसर थे। प्रश्न दो, पिताजी ने खरीद भंडार के विषय में क्या बताया? उत्तर, पिताजी ने खरीद भंडार के विषय में बताया कि यहाँ किसान अपना अनाज उचित कीमत पर बेचते हैं। यहाँ से अनाज सरकारी गोदाम में पहुँचता है और वहाँ से उचित दर की दुकानों पर जाता है। प्रश्न तीन, किसान क्यों व्यस्त थे? उत्तर, बीज बोने का मौसम था और किसान अपने खेतों में बीज बो रहे थे, इसलिए वे व्यस्त थे। प्रश्न चार, धान के पौधे कैसे लगाए जाते हैं? उत्तर, धान के छोटे-छोटे पौधे पहले खेत में क्यारियों में लगाए जाते हैं। जब ये थोड़े बड़े हो जाते हैं तब इन्हें पूरे खेत में फैला कर लगा दिया जाता है।
प्रश्न पांच, गोबर गैस संयंत्र मीन्स गोबर गैस प्लांट लगवाने से क्या लाभ हुआ? उत्तर, गोबर गैस संयंत्र लगवाने से रसोई में धुआं नहीं होता और मक्खी मच्छर नहीं होते। ये students, ये थे हमारे पाठ 10 अपना गाँव के मौखिक और लिखित प्रश्न उत्तर। आप इसे एक बार फिर से रिवाइज कीजिएगा। Thank you.